नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज मैं आपको इस video में बताने वाला हूं Home credit company के बारे में। दोस्तों आप लोग को बता दूं, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे, काफ़ी लोग सवाल पूछ रहे थे कि क्या हमें Home credit company से MORATORIUM 3 मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो आज हम आपको इस video में पूरी जानकारी बताने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं क्या MORATORIUM 2 जो है Home credit company ने दिया था। तो मैं आपको बता दूं, MORATORIUM 2 जो था उसके लिए आरबीआई ने अनाउंसमेंट किया था और कंपनी और बैंक को ये बातें बिल्कुल क्लियर कर दिया था कि आपको MORATORIUM 2 जो है देना पड़ेगा। और यहाँ पे कंपनी और बैंकों ने उनकी जो है बातों का पालन पूरी तरीक़ों से नहीं किया। कुछ कंपनी कुछ बैंकों ने किया और कुछ कंपनी कुछ बैंकों ने नहीं किया। जब अगर कंपनी को ये बातें बताओ तो कंपनी डायरेक्टली बोलता है कि हम जो है किसी प्रकार का MORATORIUM नहीं देंगे। और यहाँ पे जब Home credit की बात आती है तो इस कंपनी को ईमेल करना पड़ता था और साथ ही साथ अपने ऐप के अंदर इन्होंने एक सिस्टम लाया था कि वहाँ पे आप जो है ऐप के अंदर अपने लोन सेक्शन को सिलेक्ट करके आप जो है अप्लाई कर सकते थे। बट यहाँ पे इनका एक शर्त ये था कि आपको ओनली 1 मंथ के लिए MORATORIUM मिलेगा, जब दूसरा मंथ आएगा उसके लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा। बट क्या है कि Home credit company ने अपने काफ़ी कस्टमर को जो है एक साथ 3 मंथ का MORATORIUM नहीं दिया, इन्होंने मंथ बाई मंथ दिया। वो भी एक बार देने के बाद कस्टमर अगर दोबारा अप्लाई किया तो उसको जो है किसी किसी को मिल गया और किसी किसी को मिला ही नहीं। तो मिला जुला के MORATORIUM 2 में काफ़ी लोग परेशान हुए इस कंपनी से। अब मैं बात करता हूँ MORATORIUM 3 का। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आरबीआई ने सख्ती से सभी लोग के लिए आदेश जारी किया था कि आपको MORATORIUM 2 देना पड़ेगा, 1 देना पड़ेगा, तो काफ़ी लोगों ने इस बातों का पालन किया और काफ़ी लोगों ने नहीं किया। अब दोस्तों यहाँ पे जब आरबीआई ने ये बातें क्लियर अपने नोटिफिकेशन में जारी किया है कि जो कस्टमर का मार्च महीने, मार्च महीने से लेके अब तक कोई भी एम आई, एम आई जो है मिसमैच या पेंडिंग नहीं रहा हो, सिविल स्कोर अच्छा रहा हो, उसी को जो है MORATORIUM 3 जो है मिल सकता है। वो भी कंपनी और बैंक पर डिपेंड करता है। अगर कंपनी और बैंक अगर नहीं चाहती है, अगर वो सोचती है कि मैं अपने कस्टमर को MORATORIUM 3 जो है ना दूं, तो कस्टमर जो है उनसे ज़बरदस्ती नहीं ले सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे सवाल सबसे बड़ा ये है, क्या आरबीआई को, क्या सरकार को, क्या गवर्नमेंट को ये बातें बिल्कुल पता होना चाहिए और बिल्कुल पता भी है कि कस्टमर जो है मार्च मंथ से, अप्रैल मंथ से, मई मंथ से एमआई पैड नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके पास पैसों की प्रॉब्लम थी और वो MORATORIUM लिए थे। जब MORATORIUM कस्टमर ले लिया है तो उसका पेमेंट तो कंपनी और बैंक को रिसीव हुआ नहीं, क्योंकि उसने तो MORATORIUM ले लिया, तो वो तो उसका एमआई तो रिसीव हुआ नहीं, तो वो तो एक हिसाब से कस्टमर जो है डिफ़ॉल्ट तो बना ही बना है। अब दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्या रूल लागू किया है कि आपका जो एमआई है मार्च मंथ से लेके इस अभी टाइम तक कोई भी पेंडिंग नहीं होना चाहिए, आपके सिविल पे कोई इफेक्ट भी नहीं होना चाहिए, तभी आपको मिलेगा, वो भी कंपनी अगर बैंक चाहेगी तो।
तो मिला जुला के कहना यह है कि आपको इस बार Home credit company से कोई भी MORATORIUM नहीं मिल सकता है। मैं आपको 100% तो नहीं बता सकता, बट इतना बात सत्य है कि थोड़ा टाइम लगेगा। अभी क्या है कि पूरा पूरा अगस्त मंथ को बीतने में अभी समय है। हो सकता है कि 20 अगस्त के बाद आप लोगों को कोई न्यूज़, कोई खबर मिल जाए, क्योंकि अभी कोर्ट में ये बातें चल रही है कि कस्टमर को MORATORIUM 3 मिलना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोगों का Business और जॉब, नौकरी सब कुछ जा चुका है, एकदम बर्बाद हो चुके हैं काफ़ी लोग। तो यहाँ पे अब कंपनी को देखना ये है क्या कंपनी जो है आप लोग के सपोर्ट में आती कि नहीं आती है। वैसे अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अगर आरबीआई किसी तरीके से अगर दोबारा इस चीज़ को जारी कर भी देता है तो उम्मीद आप बिल्कुल कम रखना, क्योंकि इस बार कंपनी जो है आपको MORATORIUM नहीं दे सकेगी। अगर बैंक की बात करूं, अगर आपका बैंक से लोन चल रहा है तो बैंक से आपको एक बार शायद रिक्वेस्ट करने पे, कंप्लेन करने पे शायद मिल जाए, बाकी कंपनी से उम्मीद बहुत कम रहे, क्योंकि कंपनी का जो सिस्टम है, बैंक में आपको फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, अपना bank statement, Aadhaar card, PAN card, साथ ही साथ आपको पूरा रिकॉर्ड दिखाना पड़ेगा। तो बैंक उसको अपनी सीनियर हाई टीम को फॉरवर्ड करेगा, वहाँ से अगर आपको अप्रूवल मिलता है लोन रजिस्ट्रेशन का तो अपने लोन को रजिस्ट्रेशन करा सकते हो। बट दोस्तों आपको MORATORIUM मिलने का उम्मीद बहुत कम है। बाकी आपको इस बार Home credit company से कोई उम्मीद नहीं रखना है, आपको MORATORIUM नहीं मिल सकता है अगस्त मंथ के बाद। बाकी ये कंपनी के ऊपर है। बाकी मैं Home credit company से रिक्वेस्ट करूंगा कि कस्टमर काफ़ी आपके ओल्ड कस्टमर हैं, काफ़ी लोग आपकी कंपनी का तारीफ भी करते हैं, तो आप अपने कस्टमर को MORATORIUM देने की कोशिश और विनती जरूर करें, क्योंकि कस्टमर आपके सहारे हैं और कस्टमर चाहते हैं कि कंपनी हमें थोड़ा सपोर्ट करे, क्योंकि ऐसा हालात में अगर कंपनी या बैंक सपोर्ट नहीं करेगी तो कौन करेगा। तो यही मेरा आपसे पूरी पूरी तरीके से रिक्वेस्ट है और विनती है कि अगर मेरी बातें आप तक पहुंच रही है तो ज़रूर कस्टमर का सपोर्ट करने की कोशिश करें, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम कस्टमर के पास इस समय आ चुकी है। बहुत से लोग जो है अभी पूरी तरीके से जॉब या अपने काम Business में नहीं लग पा रहे हैं, क्योंकि अभी एक, एक तरह से समझो कि अचानक कस्टमर के पास दुख ही दुख आ गया, तो समझो कि अचानक दुख तो गायब होता नहीं है, टाइम लगेगा, तो इस समय सपोर्ट करने का अधिकार बनता है। बाकी देखना ये है क्या आप लोग का सपोर्ट होता है कि नहीं होता है। तो अगर मेरी video आपको पसंद, लाइक शेयर करना, मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट करना। फिर मिलेंगे नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।